हेलो एवरीवन, आज के क्लास का जो टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो है law of illumination. Law of illumination काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आप लोगों के semester examination point of view से। बहुत बारी आप लोगों के सेमेस्टर एग्जाम्स में law of illumination डिस्क्राइब करने के लिए पूछा जाता है, इसलिए इस law को बहुत ही अच्छे से पढ़ने का ज़रूरत है। ये जो law of illumination है बहुत ही ईजी सा, अ, law है, इसको समझना बहुत आसान है और इसको याद रखना भी काफ़ी इजी है। तो चलिए थोड़ा सा देखिए कि law of illumination क्या होता है। मैंने लिखा है यहाँ पे there are two laws of illumination. इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि illumination के दो लॉज होते हैं। कौन-कौन से लॉज होते हैं? तो पहला जो होता है वो inverse square law होता है और दूसरा लैम्बर्ट cosine law होता है। ठीक है, इसको चलते फिरते आप लोग को भी याद रखना होगा। ठीक है, फर्स्ट law को inverse square law बोलते हैं और सेकेंड law को लैम्बर्ट cosine law बोलते हैं। तो फर्स्ट में हम लोग बात करने वाले हैं inverse square law के बारे में। ठीक है, और उसके बाद फिर इसके नाम पे भी डिस्कस करेंगे कि इसका नाम inverse square law क्यों है। ठीक है, जब इस law को ओवरऑल आप पढ़ लेते हो तो आपको अपने आप भी समझ में आ जाता है कि इसका नाम inverse square law क्यों है। तो चलिए थोड़ा इसका स्टेटमेंट पढ़ते हैं कि ये inverse square law क्या बोलता है। According to this law, the illumination of a surface is inversely proportional to a square of distance between source and surface. बहुत ही इजी law है। ठीक है, पहली बार आप शायद पढ़ रहे होगे इसलिए थोड़ा सा लगेगा कि भाई क्या ये law है, लेकिन जब मैं आप लोगों को पढ़ा दूंगा तो ये जो law है बहुत ही आसान लगेगा। ठीक है, फिर से मैं इस स्टेटमेंट को रिपीट करता हूँ और इसको प्रैक्टिकली भी मैं अभी आप लोगों को समझाऊंगा तो ये law आपको समझ में आ जाएगा। अकॉर्डिंग टू दिस law, मतलब इस law के अनुसार, the illumination of a surface, मतलब कोई सरफेस है उस पर जो illumination हो रहा है वो इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू, वो क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है to a square of distance between source and surface. ठीक है, बोल रहा है कि कोई सरफेस है और उस सरफेस पे जो illumination होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है square of source, uh, square of distance between source and surface. मैं फिर से, अ, रिपीट कर देता हूँ। मान लो कोई सरफेस है, ठीक है, और उस सरफेस पे जो illumination होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है square of distance between source and surface. ठीक है, तो इसको याद रखना भी बहुत ही आसान है, जैसा इसका नाम है वैसा ही इसका स्टेटमेंट है, inverse square law. Inverse word use किया गया है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल के लिए, और स्क्वायर वर्ड यूज किया गया है distance between source and area, या कह सकते हो सोर्स एंड सरफेस के लिए। ठीक है, अगर समझ में आ गया है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं समझ में आया है तो कोई बात नहीं, अभी मैं प्रैक्टिकली समझाऊंगा। ठीक है, इस स्टेटमेंट को ऐसे लिखा जाता है, E inversely proportional to one by D square. E जो है यहाँ पे illumination है, और डी, डी जो है, डी जो है वो है distance between source and surface. ठीक है, चलिए अब थोड़ा सा मैं इसको प्रैक्टिकली समझा रहा हूँ। मान लो ये कोई लाइट सोर्स है, ठीक है, ये कोई इलेक्ट्रिक बल्ब हो सकता है या कोई भी लाइट सोर्स हो सकता है, वो मैटर नहीं करता है। ये कोई पॉइंट सोर्स होगा, कोई भी लाइट सोर्स होगा, एक सिंगल लाइट सोर्स को एक पॉइंट सोर्स के रूप में कंसीडर किया गया। सपोज कीजिए ये कोई इलेक्ट्रिक बल्ब है और ये जो है सामने की तरफ ऐसे लाइट इमिट कर रहा है, और ये जो सामने की तरफ लाइट इमिट कर रहा है, तो मैंने पहले भी आप लोगों को बताया कि एक ये क्या करता है, सॉलिड एंगल फॉर्म करता है। सॉलिड एंगल को ओमेगा से रिप्रेजेंट करते हैं। इस तरीके से ये क्या कर रहा है, सामने की तरफ लाइट इमिट कर रहा है, सामने की तरफ फोकस कर रहा है। ठीक है, और ये इसका जो लाइट है कुछ डिस्टेंस तक ट्रेवल करता है। ठीक है, क्या करता है, कुछ डिस्टेंस तक ट्रेवल करता है, और जहाँ से लाइट्स निकल रहा है उसको एक पॉइंट सोर्स मान रहे हैं, और वहाँ से जो लाइट निकल रहा है एक क्या कर रहा है, सॉलिड एंगल बनाते हुए आगे की तरफ जा रहा है। ठीक है, अब देखो हम लोग को क्या करना है कि ये सोर्स जो है इससे सर्टेन, अ, कुछ दूरी पे हम लोगों को दो तीन एरिया कंसिडर करना है। ठीक है, दो तीन बोलने का मतलब दो तीन आगे चार भी ले सकते हो, अ, वो मैटर नहीं करता है। तो हम लोगों ने क्या किया, आर वन डिस्टेंस पे एक हम लोगों ने एरिया कंसिडर कर लिया, उसका जो फोकसिंग पॉइंट था या कह सकते हो फोकसिंग, अ, एरिया था, जिस डायरेक्शन में वो फोकस कर रहा था, तो एक सर्टेन डिस्टेंस पे हम लोगों ने एक एरिया कंसिडर कर लिया। ठीक है, वो डिस्टेंस कितना है, आर वन, तो आर वन डिस्टेंस पे एक एरिया कंसिडर किया ए वन। ठीक है, जैसे मान लो यहाँ पे एक प्लेट लगा दिया गया, ऐसे लाइट फोकस कर रहा है तो एक सर्टेन डिस्टेंस पे प्लेट लगा दिया गया, नहीं भी लगाओगे तो ऐसे ही दि-, दिमाग में इमेजिन कर लेना कि ये कोई एरिया है। ठीक है, आर टू डिस्टेंस पे दूसरा हम लोगों ने एरिया कंसिडर किया ए टू, और आर थ्री डिस्टेंस पे एक तीसरा एरिया कंसिडर किया ए थ्री। इस तरीके से हम लोगों ने क्या किया, इसका जो फोकसिंग एरिया था उस पे हम लोगों ने तीन एरिया कंसिडर किया, E one, E two, E three. अब देखो ये जो एरिया है ये एक्चुअली ये कोई सरफेस है और उस सरफेस का ये एरिया है। इस बात को ऐसे समझोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। यहाँ पे हम लोग मान लिए कि आर वन डिस्टेंस पे ये कोई सरफेस है जिसका एरिया ए वन है। वैसे ही हम लोग मान लिए कि आर टू डिस्टेंस पे, मतलब सोर्स से आर टू डिस्टेंस पे ये कोई सरफेस है जिसका एरिया ए टू है। वैसे ही आर थ्री डिस्टेंस पे सोर्स से यहाँ पे कोई सरफेस है जिस सरफेस का एरिया क्या है, ए थ्री है। अब देखो ये जो सरफेस है जिसका एरिया का वैल्यू ए वन है, इस पे जो illumination मिलेगा इस लाइट सोर्स के द्वारा उसको ई वन मान लेंगे। अच्छा, ये जो सरफेस है इसका जो एरिया ए टू है, इस पे जो illumination मिलेगा उसको ई टू मान लेंगे। वैसे ही ये जो तीसरा सरफेस है, तीसरे सरफेस का जो एरिया है उसको ए थ्री मान लेंगे और इसका illumination जो होगा ए थ्री होगा। अगर मैं पूछूं कि inverse square law के अनुसार, inverse square law के अनुसार ये जो फर्स्ट सरफेस है जिसका एरिया का वैल्यू ए वन है, तो inverse square law के अनुसार यहाँ पे illumination का वैल्यू कितना होगा? ठीक है, तो चलो मैं थोड़ा सा समझा रहा हूँ, आप समझने का कोशिश करना। inverse square law क्या बोलता है? inverse square law बोलता है कि जो illumination होता है किसी सरफेस पे, ठीक है, किसी सरफेस पे जो illumination होता है वो inversely proportional to, inversely proportional to square of distance between source and surface होता है। तो मान लो हम लोगों को यहाँ पे illumination चाहिए, ठीक है, सरफेस वन पे, और इसका illumination जो है ई वन है, तो ये क्या होगा, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा square of, uh, distance between source and area या सोर्स एंड सरफेस। तो हम लोगों को ए वन, अ, सरफेस पे चाहिए था या ए वन एरिया पे चाहिए था illumination, तो हम लोगों ने ई वन लिख लिया और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा किसका, तो square of, square of distance between source and area. तो सोर्स ऑफ एरिया के बीच का जो डिस्टेंस है ए वन के लिए वो आर वन है, तो हम लोग क्या लिखेंगे, आर वन का स्क्वायर। ठीक है, तो यही हमारा रिलेशन होगा according to inverse square law for the first surface. वैसे ही अगर सेकेंड सरफेस जिसका एरिया का वैल्यू ए टू है, यहाँ पे illumination का वैल्यू क्या होगा, तो ये तो ई टू हम लोग पहले से माने हुए हैं, ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा square of area between source and distance. तो यहाँ पे, अ, जो डिस्टेंस है सोर्स और एरिया के बीच में या सोर्स और सरफेस के बीच में वो आर टू है, तो हम लोग लिखेंगे आर टू का स्क्वायर। आ रहा है समझ में? ठीक है, बहुत ही आसान सा law है। वैसे ही हम लोग थर्ड एरिया जो है इस पे जो illumination मिलता है इसको पहले से मान रखे हैं ए थ्री होता है, ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा one by square of distance between source and surface. तो distance between source and surface कितना है, आर थ्री है, तो आर थ्री का स्क्वायर। ठीक है, आई होप कि आप लोग को समझ में आ गया होगा। तो according to inverse square law हम लोग तीन अलग-अलग सरफेसेस पे illumination का वैल्यू ऐसे भी लिख सकते हैं या इसको कॉमनली ऐसे लिखा जाता है।
ठीक है, आप लोग भी चाहो तो ये लिख सकते हो, कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। अब हम लोग क्या करेंगे, कुछ प्रूफ्स है हमारे पास, कुछ इक्वेशंस है, इस law को प्रूफ करेंगे। तो उसके लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, कुछ चीज़ कंसिडर करना पड़ेगा। इसलिए हमने यहाँ पे लिखा है where S equal to point source of light. S क्या है, तो पॉइंट सोर्स ऑफ लाइट है, ठीक है, पॉइंट सोर्स ऑफ लाइट है, एक पॉइंट है जिस पॉइंट से ये लाइट इमिट कर रहा है। A one, A two, A three क्या है, आप लोग समझ गए होंगे। A one, A two, A three क्या है, मतलब तीन हम लोगों ने सरफेस कंसीडर किया, उन तीनों सरफेस का एरिया है। तो यहाँ पे हमने लिखा एरिया ऑफ पैरेलल सरफेसेज। तीन हम लोग सरफेस कंसीडर किए थे, तीनों एक दूसरे के पैरेलल है और उसका जो एरिया है A one, A two, A three है, इसलिए हमने लिखा area of parallel surfaces. R one, R two, R three क्या है, तो ये भी आप लोग जान रहे हो। सरफेस ए, अ, जो तीन सरफेस है उसका डिस्टेंस है सोर्स से। सोर्स से पहला सरफेस का जो डिस्टेंस कंसीडर करेंगे आर वन कंसीडर करेंगे, सोर्स से जो दूसरा सरफेस है उसका डिस्टेंस आर टू कंसीडर करेंगे और सोर्स से जो तीसरा सरफेस है उसका डिस्टेंस आर थ्री कंसीडर करेंगे। तो R one, R two, R three क्या होगा, distance of parallel surface from point source. आ गया समझ में? तो इस तरीके से हम लोगों ने तीन वैल्यू कंसीडर किया, एस कंसीडर किया, A one, A two, A three consider किया, R one, R two, R three consider किया। अब हम लोग क्या करेंगे, आप लोगों को शायद पहले से भी पता होगा, मैं खुद ही पढ़ाया हूँ आप लोगों को कि अगर मान लो यहाँ पे फ्लक्स का वैल्यू चाहिए, फर्स्ट जो सरफेस है अगर उस फर्स्ट सरफेस का एरिया ए वन है और उस ए वन एरिया पे अगर हम लोगों को illumination का वैल्यू चाहिए, अ, सॉरी फ्लक्स का वैल्यू चाहिए, लुमिनस फ्लक्स का वैल्यू चाहिए, तो उसका वैल्यू क्या लिखेंगे, सो लिख सकते हैं flux, flux on area A one. Flux on area A one क्या लिखेंगे, तो flux on area A one जो होगा आई इंटू ओमेगा होगा, ठीक है, आई इंटू ओमेगा होगा। हम आई इंटू ओमेगा क्यों लिखे हैं, थोड़ा सा इसके बारे में भी बता देते हैं। तो मैंने आप लोगों को बताया हुआ है कि जो, अ, लुमिनस इंटेंसिटी होता है, ऑलरेडी मेरा बताया हुआ है, थोड़ा सा देख लोगे। लुमिनस इंटेंसिटी, इंटेंसिटी आई का फॉर्मूला मैंने आप लोगों को पढ़ाया था, आई इक्वल टू होता है फाई बाई ओमेगा, ठीक है। Luminous intensity I equal to होता है फाई बाई ओमेगा। अगर यहाँ से हम लोग फाई यानी कि फ्लक्स का वैल्यू निकाल लें तो आई इंटू ओमेगा लिख सकते हैं ना। तो देखो यहाँ पे हम लोग किसका इक्वेशन लिखे हैं, फ्लक्स का इक्वेशन लिखे हैं, flux on area A one, यानी कि एरिया ए वन पे हम लोगों को फ्लक्स कितना मिल रहा है, ठीक है, एरिया ए वन पे फाई का वैल्यू कितना है, तो ये होगा इंटेंसिटी इंटू ओमेगा। ओमेगा हमारा सॉलिड एंगल होता है, ठीक है, तो आई इंटू ओमेगा हो जाएगा, ओमेगा सॉलिड एंगल होता है। अब देखो तो ये हमारा एक इक्वेशन मिल गया किसका, flux on area A one पे। अब हम लोग ये भी जानते हैं कि, अ, सॉलिड एंगल का वैल्यू क्या होता है, ओमेगा का वैल्यू क्या होता है, तो लिखोगे where where the value of solid angle, where the value of solid angle omega, that is omega equal to, आप लोग को मैंने पढ़ाया हुआ है सॉलिड एंगल का फार्मूला एरिया डिवाइडेड बाई और डिस्टेंस का स्क्वायर। क्या पढ़ाया? डिस्टेंस या रेडियस भी कभी-कभी लिख लेते हैं, लेकिन यहाँ पे डिस्टेंस लिखेंगे, डिस्टेंस का स्क्वायर। अब देखो एरिया हम लोग को कौन सा कंसीडर करना है, तो हम लोग को फर्स्ट सरफेस का एरिया कंसीडर करना है। तो फर्स्ट सरफेस का जो एरिया होता है वो ए वन हम लोगों ने कंसीडर किया हुआ, तो ए वन लिखेंगे। अच्छा, फर्स्ट जो सरफेस है इसका डिस्टेंस कितना है सोर्स से, तो आर वन है, तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख लेंगे भाई, आर वन का स्क्वायर। ठीक है, अब देखो हम लोग क्या करेंगे, ओमेगा का वैल्यू यहाँ पे पुट कर देंगे, फ्लक्स वाले इक्वेशन में पुट कर देंगे। तो लिखेंगे इसको इक्वेशन वन मान लेंगे और इसको इक्वेशन टू मान लेंगे और लिखेंगे now putting the, now putting the value of, now putting the value of omega in equation one. Equation one में ओमेगा का वैल्यू पुट कर देंगे तो हमारा ये आ जाएगा flux on area A one. So flux on area A one equal to क्या हो जाएगा भाई, तो आई तो पहले से था ही, हम लोगों को ओमेगा का वैल्यू पुट करना है, तो ये वैल्यू आ जाएगा ओमेगा का ये वाला value A one divided by R one का स्क्वायर। किसका आ गया, आर वन का स्क्वायर आ गया। ये हमारा फ्लक्स का वैल्यू आ गया। अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग ल्यूमिनेंस का वैल्यू निकालें, सॉरी illumination का वैल्यू निकालेंगे। illumination भी आप लोगों को ऑलरेडी हम बता चुके हैं कि illumination क्या होता है। ठीक है, तो illumination का फार्मूला पुट करेंगे तो illumination का फार्मूला आप लोग जानते हो फ्लक्स पर यूनिट एरिया होता है। तो हम लोग लिखेंगे सो illumination इक्वल टू, या लिखेंगे so illumination, illumination on surface, on surface A one, illumination on surface A one, E one equal to मान लेंगे। यहाँ पे जो illumination हो रहा है पहले ही माने हुए ई वन होता है। ठीक है, तो ये क्या होता है, फाई बाई ए होता है। क्या, तो फाई बाई यहाँ पे ए वन कंसिडर करना है। अब फाई का वैल्यू पुट करेंगे, देखो ये हमारा फाई का ही तो वैल्यू है, ये किसका वैल्यू है, फाई का ही तो वैल्यू है। ये फाई का वैल्यू कितना है, तो पहले फाई का वैल्यू पुट करोगे इतना, इस इक्वेशन में देखोगे illumination वाला जो इक्वेशन है यहाँ पे फाई का वैल्यू पुट करेंगे और इस फाई का वैल्यू कितना है, ये है फाई का वैल्यू, तो पुट करो यहाँ पे, तो आई ए वन बाई क्या हो जाएगा, आर वन का स्क्वायर इंटू यहाँ पे ए वन तो है पहले से, तो ए वन हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा। तो देखो ओवरऑल illumination का वैल्यू क्या आ जाएगा, तो ऐसा यहाँ पे हम लिख देते हैं, तो illumination E one equal to आ गया, ये वैल्यू कितना आ गया, I divided by देखोगे ये वैल्यू आ गया I divided by R one का स्क्वायर, ठीक है, आर वन का स्क्वायर आ गया, I divided by R one का स्क्वायर। अगर इस इक्वेशन से हम बोलें कि यहाँ पे जो illumination ए वन है, यानी कि सरफेस एरिया ए वन पे जो हम लोग को illumination मिल रहा है, ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू, देखोगे ई वन का वैल्यू क्या है गया, अगर हम लोग इसको ऐसे लिखें, ये आई हमारा कांस्टेंट हो जाएगा, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या कि यहाँ पे ई वन और आर वन जो है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, लेकिन इसको कैसे लिखना है, ई वन जो है ये inversely proportional to square of R one square होगा, और आर वन क्या है, distance between source and surface है। तो हम लोग जो स्टेटमेंट पढ़े उसके अनुसार यहाँ पे आ गया। अभी इसको हम नहीं लिखेंगे, ठीक है, जब आ, मौका मिलेगा तब लिखेंगे। थोड़ा सा और भी कॉन्सेप्ट को बताना है तो एक काम कीजिए, पहले वीडियो को पॉज करके यहाँ तक आप लोग लिख लीजिए। अब आपके पास क्या करना है, या आपके पास दो ऑप्शन हैं, देखो क्या क्या हम लोगों को पहले अब करना क्या है, हम लोग सरफेस एरिया ए वन का illumination का वैल्यू निकाले, वैसे ही सरफेस एरिया जो, जो सरफेस सेकेंड सरफेस कंसिडर किए थे जिसका एरिया क्या था, ए टू था। अब यहाँ पे जब illumination निकालना होगा तो सेम प्रोसेस से निकालेंगे। अगर सेम प्रोसेस से निकालोगे तो क्या आएगा, ई टू का वैल्यू सेम टू सेम यही आएगा, ठीक है। यहाँ पे आर वन के जगह पे आर वन के जगह पे सिर्फ आर टू आ जाएगा। देखो यही सारा प्रोसेस करेंगे, यहाँ से लिखेंगे फ्लक्स और फ्लक्स ऑन एरिया ए टू लिखेंगे। अब क्या लिखेंगे, ए टू लिखेंगे, आई इंटू ओमेगा लिखेंगे, ठीक है। अच्छा, where the value of solid angle omega का वैल्यू कितना निकालेंगे, तो एरिया डिवाइडेड बाय डिस्टेंस। तो यहाँ पे एरिया तो कितना होगा, एरिया का नाम आपको चेंज करना पड़ेगा, एरिया का नाम हो जाएगा ए टू और आर का वैल्यू हो जाएगा आर टू का होल स्क्वायर, ठीक है। तो बस नाम चेंज होगा, बाकी इक्वेशन वैसे ही आएगा। फिर फ्लक्स का वैल्यू निकालोगे तो आई इंटू यहाँ पे A two divided by R two आ जाएगा, ठीक है, A two divided by R two आ जाएगा। और फिर इसको हम लोग क्या करेंगे, जब इक्वेशन में यहाँ पे पुट करेंगे, यहाँ पे illumination ई टू का वैल्यू निकल लिखेंगे और illumination ई टू का वैल्यू लिखेंगे फाइव बाई ए टू, और फाई का जब वैल्यू यहाँ से पुट करोगे तो ए टू पहले से रहेगा, यहाँ पे भी एक ए टू रहेगा, कैंसिल हो जाएगा, तो ये इक्वेशन आ जाएगा I divided by R two का स्क्वायर। ये इक्वेशन क्या आ जाएगा, आई बाई आर टू का स्क्वायर। तो हम लोग के पास अभी ऑप्शन ये है कि या तो हम लोग पूरा डेरिवेशन करें या फिर सिमिलरली करके लिख लें। तो हम लोग यहाँ पे सिमिलरली करके ही लिखेंगे, हम बता चुके हैं इसका कॉन्सेप्ट। वीडियो को पॉज कीजिए, फटाफट लिख लीजिए पहले। चलिए, तो आई होप कि आप लोग लिख लिए होंगे। अब क्या करना है, सिमिलरली करके कर लेते हैं, थोड़ा टाइम बच जाएगा। आपके एग्जाम में भी अगर ऐसा लिखने के लिए आता है तो आप सिमिलरली करके लिख सकते हैं। ई टू इक्वल टू क्या लिखिएगा, ई टू इक्वल टू पहले तो लिख लीजिएगा I divided by R two का स्क्वायर, ठीक है, ये आप लिख सकते हैं यहाँ से। अच्छा एक काम करना, यहाँ पे भी लिख लेना, ई वन जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या लिख लोगे, sorry inversely proportional to R one का स्क्वायर कर लेना। और यहाँ पे क्या लिखोगे, यहाँ पे लिखोगे ई टू जो होता है inversely proportional to R two का स्क्वायर होता है, ठीक है। तो अब हम लोग को क्या करना है, E one is to E two लिख लेना है, रेशियो के फॉर्म में लिख लेना है, ठीक है। E one is to E two लिखोगे तो वन बाई आर वन का square is to one by R two का स्क्वायर करोगे, ठीक है। तो यही हमारा फाइनली मिल गया। और इसके नीचे में आपको स्टेटमेंट लिखेगा, so from above equation, above equation we obtained that, we obtained that the illumination, the illumination on a surface, on a surface is inversely, inversely proportional to, proportional to a square of distance between, a square of distance between source and, uh, surface, ठीक है। तो जो स्टेटमेंट यहाँ पे हम लोग अभी पढ़े inverse square law में, उसको फाइनली यहाँ पे इस इक्वेशन के नीचे आप लिखते हो तो सामने वाले को ये समझ में आता है कि बंदे ने प्रूफ भी किया हुआ है, ठीक है, कि भैया ये जो law है इस इक्वेशन से ऐसे होता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको भी एग्जाम्स में इसे प्रूफ करना होगा, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या देखा कि inverse square law के अनुसार जैसे जैसे, अ, सोर्स से एरिया या कह सकते हो सरफेस बढ़ते जाता है या सरफेस का डिस्टेंस बढ़ते जाता है, वैसे वैसे हमारा illumination का वैल्यू क्या है, घटते जाता है, ठीक है। तो एक काम कीजिए, वीडियो को पॉज कीजिए, फटाफट यहाँ तक लिख लीजिए, उसके बाद हम लोग सेकेंड law पढ़ेंगे। सेकेंड law है लैम्बर्ट cosine law. तो सबसे पहले लैम्बर्ट cosine law का स्टेटमेंट पढ़ते हैं और स्टेटमेंट से समझने का कोशिश करते हैं कि ये law क्या बताता है। According to this law, illumination of a surface is directly proportional to the cosine of angle between normal and incident flux. ठीक है, फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ इस स्टेटमेंट को और समझाने का कोशिश करता हूँ। अकॉर्डिंग टू दिस law, मतलब इस law के अनुसार illumination ऑफ ए सरफेस, मतलब कोई सरफेस है वहां पे जो illumination हो रहा है is directly proportional to the cosine of angle, is directly proportional to cosine of angle between normal and incident flux.
ठीक है, मतलब बोला जा रहा है कि कोई सरफेस है और उस सरफेस पे जो illumination हो रहा है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा एक एंगल का जो कि कॉस के टर्म में होगा, यानी कि कोसाइन एंगल का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा illumination, और वो कोसाइन एंगल किसके किसके बीच में बन रहा है, तो नॉर्मल और इंसिडेंट फ्लक्स के बीच में बन रहा है। ठीक है, तो चलो अगर समझ में आया तो अच्छी बात है, नहीं समझ में आया तो सीधे इस फिगर से समझते हैं। यहाँ पे मैंने दो अलग-अलग फिगर ड्रॉ कर रखा है। ठीक है, यहाँ पे ये जो फिगर है इससे अभी पहले हम समझाएंगे, उसके बाद ये वाले फिगर से समझाएंगे। देखो क्या है इसमें, ये मान लो कोई लाइट सोर्स है, ठीक है, और ये लाइट सोर्स से बहुत सारे फ्लक्स निकलेंगे और यहाँ पे ये सरफेस है तो सरफेस पे अलग-अलग पॉइंट्स पे आके वो फ्लक्स क्या होंगे, टकराएंगे। तो जहाँ सरफेस पे फ्लक्स आके मिलेगा या टकराएगा वहाँ पे illumination होगा। ठीक है, तो अलग-अलग पॉइंट्स हम लोगों ने कंसीडर किया हुआ लैम्बर्ट cosine law को समझने के लिए। अब देखो ये जो लाइन है इसको हम लोग नॉर्मल लाइन बोलते हैं, मतलब ये लाइट सोर्स है और सरफेस के बीच में एक स्ट्रेट लाइन बन गया, इसको हम लोग एक नॉर्मल लाइन बोलते हैं। लेकिन पॉइंट ए पे जो लाइन आया है, पॉइंट, सॉरी, पॉइंट बी पे जो लाइन आया, पॉइंट सी पे और पॉइंट डी पे, ये इंक्लाइंड लाइन है, तिरछा लाइन है। ठीक है, तो ये नॉर्मल के साथ क्या करेंगे, ये कुछ एंगल बनाएंगे। जैसे बी पॉइंट पे जो illumination होगा, ठीक है, तो ये हमारा नॉर्मल के साथ थीटा वन का एंगल बनाएगा। वैसे ही सी पॉइंट पे जो illumination हो रहा है तो उसके लिए हम लोगों को नॉर्मल से एक एंगल मिल जाएगा थीटा टू। वैसे ही डी पॉइंट पे जो illumination होगा नॉर्मल से एक एंगल मिल जाएगा थीटा थ्री। ठीक है, तो यहाँ पे दो केस है। पहला केस ये है कि लाइट सोर्स से एक तो सीधे लाइट आके सरफेस पे टकरा गया, इसको नॉर्मल लाइन बोलेंगे, और बाकी जितने भी हैं ये, ये सब इंक्लाइंड लाइन है। तो इसके लिए illumination का फॉर्मूला क्या होगा? अच्छा, ये जो लैम्बर्ट cosine law था इसके अनुसार ई जो होता है directly proportional to cos theta होता है। ये जो स्टेटमेंट पर है इस स्टेटमेंट को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, illumination जो होगा directly proportional to cos theta होगा, और ये जो थीटा होगा ये एक एंगल है, और ये एंगल किसके किसके बीच में बन रहा है, तो नॉर्मल और इंसिडेंट फ्लक्स के बीच में बन रहा है। जैसे यहीं पे आप देख सकते हो ये नॉर्मल है और ये वाला इंसिडेंट फ्लक्स है, ठीक है, ये इंसिडेंट फ्लक्स है, तो इसके बीच में एक एंगल बना थीटा वन। वैसे ही अगर मान लो, जैसे एक एग्जांपल से भी बता देते हैं कि आपको अगर बी पॉइंट पे illumination निकालना हो और इस law के अनुसार लिखना हो, तो हम लोग यहाँ पे मान लेंगे कि यहाँ पे जो illumination हो रहा है ये ई वन हो रहा है, तो ई वन illumination जो होगा ये बी पॉइंट पे होगा और ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होगा कॉस, और थीटा लिखने की जब बारी आएगी तो हम लोग लिखेंगे थीटा वन। ठीक है, वैसे ही अगर मैं बोलूँ कि सी पॉइंट पे जो illumination होता है उसको हम लोग ई टू से रिप्रेजेंट करते हैं, और according to लैम्बर्ट cosine law लिखेंगे तो ई टू का वैल्यू क्या लिखेंगे, E two directly proportional to cos theta two लिखेंगे, क्योंकि सी पॉइंट पे जो illumination हो रहा है तो नॉर्मल लाइन से ये जो लाइन है इसके बीच में जो एंगल बन रहा है थीटा टू बन रहा है। ऐसा ही ई थ्री पॉइंट मतलब डी पॉइंट पे जो illumination होगा इसको ई थ्री लिख लेंगे, और ई थ्री का जब illumination का वैल्यू लिखना होगा according to Lambert cosine law तो ये सब लिख सकते हैं। चलिए थोड़ा सा इसको मिटा देते हैं, आपको बेस-, बेसिकली ये याद रखना है, ये फॉर्मेट है या फार्मूला है या जो बोलना है बोलिए, इसको याद रखना है। Illumination E is directly proportional to cos theta. Theta जो होता है एक एंगल है और ये एंगल नॉर्मल और इंसिडेंट, अ, लाइन के बीच में बनता है, ठीक है। अगर देखो यहाँ पे दो केसेज हो गया, एक तो नॉर्मल और एक इंक्लाइन। अगर नॉर्मल प्लेन पे होगा तो उसके लिए हम लोग illumination का फार्मूला क्या लिखेंगे, इन द नॉर्मल सरफेस। इसको हम लोग नॉर्मल सरफेस कंसीडर कर रहे हैं तो इसके लिए illumination का फार्मूला होगा E equal to five by A. बहुत पहले से बताए हैं, आज भी डेरिवेशन में हम लोगों को illumination का वैल्यू निकालना था ई, ई वन ई टू का। अच्छा यहाँ पे देखोगे ई वन ई टू का जो फार्मूला निकाले हैं इसमें यूनिट लिखना भूल गए थे, लक्स यूनिट होता है, लिख लोगे। हाँ, तो हम लोग क्या बात कर रहे थे कि जो, अ, illumination ई का फार्मूला होता है वो फाइव बाई ए होता है, फाइव फ्लक्स होता है, ए एरिया होता है। ये फार्मूला तब यूज करते हैं जब हमारा नॉर्मल प्लेन पे इंसिडेंट कर रहा होगा। लाइट हमारा इंसिडेंट कहाँ कर रहा है, तो नॉर्मल प्लेन पे। लेकिन जैसे जैसे ये लाइन, अ, सॉरी, अ, लाइट जो है इंक्लाइंड होते जाएगा, ठीक है, तो इंक्लाइंड जब होगा तो फिर ये वाला फार्मूला हम लोग यूज नहीं करेंगे। जैसे पॉइंट बी पे, पॉइंट सी पे, पॉइंट डी पे illumination निकालना होगा तो उसके लिए क्या फार्मूला लिखेंगे, in the inclined surface. Inclined मतलब नॉर्मल से ये क्या हो गया, तिरछा हो गया, इंक्लाइंड हो गया, तो उसके लिए क्या निकालेंगे, five by A cos theta, ठीक है। और थीटा का वैल्यू आपको यहाँ से देखना पड़ेगा। थीटा का वैल्यू क्या होता है आप लोग जानते हो, पंद्रह, अ, फिफ्टीन डिग्री सी हो सकता है, twenty degree, thirty degree, forty five degree, चाहे जितना भी डिग्री सी हो, ये थीटा का वैल्यू आपको याद रखना है कि ये एक एंगल है। और ये एंगल किसके किसके बीच में बन रहा है, नॉर्मल और इंक्लाइंड के बीच में बन रहा है। तो क्या हुआ कि जब इन, अ, आपको इंक्लाइंड आपका illumination हो रहा है या इंक्लाइंड वे पे जाके फ्लक्स, अ, वहाँ पे किसी सरफेस पे जाके, अ, पड़ रहा है और वहाँ पे illumination हो रहा है और उस पॉइंट का illumination निकालना होगा तो ये वाला फार्मूला यूज करेंगे, और नॉर्मल लाइन का illumination का फार्मूला होगा तो ये वाला निकालेंगे। अब देखो जीसी गर्ग का जो बुक है उसमें ये फ-, अ, फिगर दिया है, ये तो मैं अपने से फिगर बता दिया आप लोग को समझाने के लिए। जीसी गर्ग के बुक में ये वाला फर्म, अ, फिगर दिया हुआ, अ, इससे थोड़ा सा समझते हैं। यहाँ पे बोला जा रहा है क्या कि यहाँ से बहुत सारा फ्लक्स आ रहा है इस सरफेस पे, ग्रीन वाला कोई सरफेस एरिया, ये कोई नॉर्मल लाइन है, तो फ्लक्स और नॉर्मल लाइन दोनों अगर सेम होगा, ठीक है, तो उस केस में क्या होगा, देखो यहाँ पे लिखा हुआ भी है, normal to the surface make zero angle to the flux axis. मतलब ये जो नॉर्मल लाइन है और फ्लक्स लाइन है दोनों सेम प्लेन पे होगा तो उसके लिए ये वाला फार्मूला यूज करेंगे। लेकिन अगर हाँ आपका ये जो यहाँ पे फ्लक्स है, ये सरफेस एरिया से ऐसे बना रहा है, मतलब आपका इंसिडेंट लाइट जो है किसी पॉइंट सोर्स से ऐसे बना रहा है, कुछ एंगल बना रहा है, तो इसको हम लोग बोलेंगे नॉर्मल टू द सरफेस। कैसे यहाँ पे हम बताए कि illumination कुछ एंगल पे हो रहा है, नॉर्मल लाइन से कुछ एंगल पे illumination हो रहा है, तो उसके लिए हम लोग फार्मूला लिखते हैं E equal to phi by A cos theta. अब इन दोनों में से जो फिगर बनाना चाहते हो उस फिगर से आप एक्सप्लेन कर सकते हो, ठीक है। तो ये भी फिगर आपको समझ लिए तो अच्छी बात है। यहाँ पे थीटा, यहाँ पे बहुत सारा हम एंगल दिखा दिए हैं कि जैसे जैसे एंगल का वैल्यू बढ़ेगा वैसे वैसे आप फार्मूला लगा सकते हो, ठीक है। थीटा वन, थीटा टू, थीटा थ्री के टर्म में इसको समझाए हैं, ठीक है। अगर किसी पॉइंट का हम लोग को illumination निकालना होता है तो आगे नेक्स्ट जो लेक्चर हम पढ़ाएंगे तो वहाँ पे बताएंगे कि दोनों law of illumination को यूज करते हैं। तो पहला हम लोगों ने law of illumination पढ़ा inverse square law, और दूसरा लैम्बर्ट cosine law. तो किसी पॉइंट का illumination हम लोग को निकालना होता है जनरली तो हम लोग दोनों लॉज को यूज करते हैं, एक law से हमारा काम नहीं चलता है। तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम बताएंगे कि कैसे दोनों लॉज को, अ, कंबाइन करके हम लोग फार्मूला फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। तो चलिए आज के क्लास में बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.